Hello traders, welcome back to my channel the MarketVerse. इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ अपनी intraday analysis शेयर करूंगा जिसमें कम से कम risk reward ratio one is to two या फिर इससे ज़्यादा का होगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग उन stocks को देख लेते हैं जिसे मैंने आप लोगों को आज के intraday सेशन के लिए प्रोवाइड किया था। आज के लिए ट्रेडर्स मेरा सबसे पहला intraday स्टॉक था आईजीएल। आईजीएल के अंदर ट्रेडर्स हम लोग को बहुत ही शानदार intraday ट्रेड करने का मौका मिला। हम लोग देख सकते हैं एक परफेक्ट ब्रेकडाउन हम लोग को देखने के लिए मिला और उसके बाद इसमें हम लोग को अपना टारगेट भी सक्सेसफुली अचीव हुआ। तो I hope आप सभी लोगों ने इसके अंदर एक अच्छा खासा प्रॉफिट बुक किया होगा। आज के लिए मेरा दूसरा intraday स्टॉक था जिंदल पॉली। इसके अंदर भी ट्रेडर्स हम लोग को बहुत ही शानदार intraday ट्रेड करने का मौका मिला। हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं जिंदल पॉली हाई बना है 892 के अराउंड में, यानी कि इसमें भी हमारा जो टारगेट है वो सक्सेसफुली अचीव हुआ है। और उसके बाद फिर से ये इसी लेवल्स को रिटेस्ट करने के लिए आया और फिर हम लोग को अपना टारगेट इसमें अचीव भी हुआ है। तो I hope आप सभी लोगों ने जिंदल पॉली को मिस नहीं किया होगा। आज के लिए मेरा तीसरा intraday स्टॉक था बालकृष्ण इंडस्ट्रीज। इसके अंदर भी ट्रेडर्स हम लोग को एक अच्छा खासा ब्रेकआउट देखने के लिए मिला था शुरू में ही, और उसके बाद हम लोग देख सकते हैं कि ये स्टॉक हाई बनाया है 2487 के अराउंड में, लेकिन इसके अंदर हमारा टारगेट था 2090 का, तो तीन पॉइंट से ये हमारे टारगेट से चूक गया। तो अगर आप लोग मेरे साथ बहुत दिन से जुड़े हुए हैं तो आप लोगों को पता होगा कि जब कभी भी हमारा जो स्टॉक है वो टारगेट के आसपास में चला जाता है या फिर हम लोग को वन इज टू वन से ज़्यादा का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मिलने लगता है, तो उसके बाद हम लोग अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करके अपने कॉस्ट जोन पर ला देते हैं। तो I hope आप सभी लोगों ने इसके अंदर अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल किया होगा और जिन्होंने नहीं भी ट्रेल किया है उन लोगों का स्टॉप लॉस हिट हुआ होगा। कोई भी दिक्कत की बात नहीं है, आप लोग आगे से इस बात को ध्यान में रखिएगा। और आज के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक था अपोलो हॉस्पिटल्स। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोगों को कोई भी intraday ट्रेड करने का मौका नहीं मिला। हम लोग देख सकते हैं कि ये आज भी इसी ट्रेंड लाइन पर सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा है, तो कल के लिए भी आप लोग इस पर नजर रख सकते हैं। अगर ये अपने इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है तो हम लोग को एक बार फिर से इसके अंदर एक अच्छा खासा मोमेंटम देखने के लिए मिल सकता है। और अगर ये फोर डबल सेवन जीरो के नीचे में जाकर के क्लोजिंग दे देता है फर्स्ट फाइव मिनट में, तो फिर इसके अंदर हम लोग को एक शानदार फॉल भी होता हुआ नजर आ सकता है। और आज के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला intraday स्टॉक था गोदरेज एग्रो। इसके अंदर भी ट्रेडर्स हम लोग को कोई भी intraday ट्रेड करने का मौका नहीं मिल पाया। इनफैक्ट ये पूरे दिन आज फिर से खुद को कंसोलिडेट ही करते हुए नजर आया है, तो कल इसके अंदर हम लोग को एक बड़ा मोमेंटम देखने के लिए जरूर मिल सकता है। तो लेवल्स मैंने आप लोगों के लिए फिर से अपडेट कर दिया है, इसे आप लोग नोट कर लीजिएगा या फिर स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। लेकिन बेटर यही रहेगा कि आप लोग भी सपोर्ट और रेजिस्टेंस ड्रॉ कर लीजिए ताकि लाइव मार्केट में आप लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं आ पाए। तो ट्रेडर्स ये पांच intraday stocks मैंने आप लोगों के साथ आज के intraday सेशन के लिए शेयर किया था, जिसके अंदर दो में हम लोग को अपना टारगेट सक्सेसफुली अचीव हुआ है और एक intraday स्टॉक यानी कि बालकृष्ण इंडस्ट्रीज में हम लोग देख सकते हैं कि हमारे टारगेट के आसपास से जाकर के स्टॉक में रिवर्सल आया है। फिर भी मैं इस स्टॉक को एज अ लूजिंग ट्रेड ही आज काउंट कर रहा हूँ और बाकी बचे दो intraday stocks में हम लोग को कोई भी intraday ट्रेड लेने का मौका नहीं मिला है। तो I hope आपको मेरी एक्यूरेसी पसंद आ रही होगी, इसीलिए अभी तक अगर आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो ज़रूर इसे लाइक कर दीजिएगा।
साथ ही में ट्रेडर्स आप लोग मेरे TELEGRAM CHANNEL को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर भी मैं आप लोगों के लिए कुछ एनालिसिस प्रोवाइड करते रहता हूँ लाइव मार्केट के अंदर, तो जिन्होंने अभी तक इसको ज्वाइन नहीं किया है वो लोग इसे जरूर ज्वाइन कर लेंगे। लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बात करें आज का, तो आज मैंने अपने TELEGRAM CHANNEL पर आप लोगों को बीपीसीएल का एनालिसिस शेयर किया था। हम लोग देख सकते हैं कि ब्रेकडाउन आने के बाद फिर ये अच्छे से रीटेस्ट भी लिया और फिर इसके अंदर हम लोग को लगभग हाफ परसेंट का मूवमेंट भी मिलता हुआ नजर आया है। तो जिन लोगों ने इसका फ़ायदा उठाया होगा नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। साथ ही में ट्रेडर्स एक लाइव ट्रेड भी मैंने आप लोगों को आज प्रोवाइड किया था एसबीआई के अंदर। हम लोग देख सकते हैं एक परफेक्ट ब्रेकआउट हम लोग को देखने के लिए मिला था, फिर ये रीटेस्ट करने के लिए भी गया था और रीटेस्ट आने के बाद जब स्टॉक में रिवर्सल नजर आ रहा था उस समय मैंने आप लोगों के साथ इसका एनालिसिस शेयर किया था और परफेक्ट रीजन के साथ मैंने आप लोगों को बताया था कि एसबीआई का ट्रेड हम लोग क्यों ले रहे हैं। लेकिन उसके बाद हम लोग देख सकते हैं कि जो हमारी एनालिसिस थी, यानी कि जो चीज़ हम लोगों ने एक्सपेक्ट किया था एसबीआई के अंदर वो चीज़ नहीं हुआ। हमारा स्टॉप लॉस यहाँ पर था जिसको ये हिट कर गया और उसके बाद इसके अंदर बहुत ही शानदार मोमेंटम आया। तो ट्रेडर्स इससे कोई भी दिक्कत की बात नहीं है, मैटर ये करता है कि हमारी एनालिसिस कितनी अच्छी थी। और इस ट्रेड में हम लोग देख सकते हैं कि जहां पर हमारा स्टॉप लॉस था उसी के आसपास से इसके अंदर रिवर्सल स्टार्ट हुआ है। तो आगे से ऐसा मत कीजिएगा कि आप लोग स्टॉप लॉस नहीं रखिएगा। इसके अंदर ट्रेडर्स मैंने आज one is to four risk reward ratio के साथ अपना ट्रेड प्लान किया था, जिसको ये सक्सेसफुली नहीं अचीव कर पाया। तो कोई भी दिक्कत की बात नहीं है। जब कभी भी हम लोग one is to four risk reward ratio के साथ ट्रेड प्लान करते हैं तो उसमें से दो ट्रेड में स्टॉप लॉस भी हिट हो जाता है और दो में ही टारगेट अचीव होता है, फिर भी हम लोग बहुत ही अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट कर लेंगे। तो आप लोग इस बात को ध्यान में रखिएगा कि स्टॉप लॉस भी intraday ट्रेडिंग का पार्ट है और स्टॉप लॉस हिट होने के बाद हम लोग को अपना जो प्रोसेस है, अपना जो सिस्टम है, उस पर बिलीफ बनाए रखना है और उसके साथ कोई भी छेड़छाड़ नहीं करना है। तो ट्रेडर्स अब हम लोग उन स्टॉक्स को डिस्कस करेंगे जिसे आप लोग कल के लिए अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हैं। और जैसा कि आप लोगों को पता है कि डेली मैं आप लोगों के साथ पांच intraday stocks की एनालिसिस शेयर करता हूं, तो आज भी मैं वही करने वाला हूं। पांच intraday stocks की एनालिसिस मैं आप लोगों को लेवल्स के साथ बताने वाला हूं। लेकिन उसके बाद भी दो तीन ऐसे intraday stocks हैं जिनके अंदर पैटर्न बनते हुए नजर आ रहा है, वो भी मैं आप लोगों को इस वीडियो में शेयर करूंगा। और ऐसा मैं क्यों करने वाला हूँ ये आप लोगों को थोड़ा देर में पता चल जाएगा, तो इसीलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो कल के लिए ट्रेडर्स मेरा सबसे पहला intraday स्टॉक गोदरेज एग्रो ही रहने वाला है, क्योंकि इसके अंदर आज हम लोग को पूरी तरह से कंसोलिडेशन होते हुए ही दिखा है और इसकी एनालिसिस मैंने आप लोगों के साथ ऑलरेडी डिस्कस कर दिया है, तो आप लोग इसे जरूर अपने वॉच लिस्ट में ऐड कर लीजिएगा। कल के लिए ट्रेडर्स मेरा दूसरा intraday स्टॉक है एसआरएफ। एसआरएफ के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही शानदार असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न बनते हुए दिख रहा है। ये बार-बार इसी ट्रेंड लाइन पर आकर के सपोर्ट लेता हुआ भी हम लोग को दिख रहा है। तो ऐसे में कल इसके अंदर हम लोग को एक अच्छा खासा ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देखने के लिए मिल सकता है। अगर कल ये अपनी इस रेजिस्टेंस जोन का ब्रेकआउट देता है अपसाइड में तो हम लोग इसमें बाई साइड के ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं। और कल अगर ये अपनी इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर देता है नीचे की साइड में तो फिर हम लोग इसमें सेल साइड के ट्रेड को इनिशिएट करेंगे।
कल के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला intraday स्टॉक है डेल्टा कॉर्प। डेल्टा कॉर्प के अंदर ट्रेडर्स हम लोग को बहुत ही शानदार यहाँ पर राउंडिंग बॉटम पैटर्न बनते हुए नजर आ रहा है। हम लोग देख सकते हैं कि ये बार बार इस जोन पर आकर के रेजिस्टेंस फेस कर रहा है और क्लियरली हम लोग देख सकते हैं कि ये जो मोमेंटम आया था डेल्टा कॉर्प के अंदर, उसके अंदर वॉल्यूम भी हम लोग को बहुत ही अच्छा खासा देखने के लिए मिला था। फिर उसके बाद इसके अंदर थोड़ा सा कंसोलिडेशन होते हुए नजर आया है, लेकिन वॉल्यूम हम लोग देख सकते हैं कि ना के बराबर है और आज फिर से हम लोग को इसके अंदर थोड़ा अच्छा खासा वॉल्यूम आते हुए नजर आ रहा है। तो कल एक अच्छे वॉल्यूम के साथ यहाँ पर ब्रेकआउट देखने के लिए मिलता है तो निश्चित ही डेल्टा कॉर्प के अंदर भी हम लोग को एक अच्छा खासा intraday ट्रेड मिल सकता है। और कल के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला intraday स्टॉक है गोदरेज इंडस्ट्रीज। इसके अंदर भी ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छा सा असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न बनते हुए नजर आ रहा है। तो कल इसको भी आप लोग जरूर अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रखिएगा। साथ ही में ट्रेडर्स अगर हम लोग इसे ध्यान से देखेंगे तो एक छोटा सा हम लोग को inverse head and shoulder pattern भी इसके अंदर फॉर्म होता हुआ नजर आएगा। तो कल इसके अंदर भी हम लोग एक अच्छा खासा ब्रेकआउट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और कल के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला intraday स्टॉक है M and M. M and M के अंदर ट्रेडर्स बहुत ही सिंपल सी एनालिसिस है। हम लोग देख सकते हैं कि ये जो ट्रेंड लाइन है इसके ऊपर ये बार बार सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा है और यहीं से हम लोग को एक अपसाइड का मूव भी देखने के लिए मिल रहा है। तो कल अगर ये अपने इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है तब हम लोग इसके अंदर अपने intraday ट्रेड को एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो प्रॉपर ब्रेकडाउन आने के बाद ही आप लोग इस ट्रेड में एंट्री लीजिएगा, क्योंकि हम लोग ऑलरेडी देख सकते हैं कि ये जो ट्रेंड लाइन है इसके लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम कर रहा है। बात करें बाई साइड का तो बाई साइड में भी ट्रेड इनिशिएट किया जा सकता है। हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि ये एक और ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा है जहाँ पर ये बार बार जाकर के रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। ऐसे में अगर ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट देता है तो निश्चित ही एक अपसाइड का मोमेंटम हम लोग को देखने के लिए मिल जाएगा। लेकिन इसको अगर हम लोग और भी डिटेल में एनालिसिस करेंगे तो हम लोग देख सकते हैं कि 1265 के अराउंड का जो लेवल्स है वो इसके लिए एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम कल भी करने वाला है। तो इसके ऊपर जाने के बाद ही आप लोग किसी भी बाई साइड के ट्रेड को इनिशिएट कीजिएगा। 1265 के ऊपर आप लोग बाई कर सकते हैं 1275 के टारगेट के लिए और स्टॉप लॉस आप लोग 1260 पर रख सकते हैं, जिससे आप लोगों को one is to two risk reward ratio achieve हो जाएगा। और नहीं तो एम एंड एम के अंदर आप लोग बाई साइड के ट्रेड को इग्नोर भी कर सकते हैं। तो ट्रेडर्स ये सारे intraday stocks आप लोग कल के लिए अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके जरूर रखिएगा। और साथ ही में ट्रेडर्स जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि वीडियो के अंत में मैं आप लोगों के साथ कुछ और भी stocks शेयर करने वाला हूँ, उसके अंदर ट्रेडर्स आप लोगों को कल मॉर्निंग सेशन में तो ब्रेकआउट देखने के लिए नहीं मिलेगा। उसके अंदर ट्रेडर्स में भी आफ्टरनून में या फिर मार्केट के सेकेंड हाफ में हम लोग को ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देखने के लिए मिले, लेकिन उसको मैं ऑलरेडी आप लोगों के साथ अभी शेयर इसलिए कर दे रहा हूं क्योंकि कल मैं लाइव मार्केट में एक्टिव नहीं रहने वाला हूं, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है कि ऑलरेडी वेडिंग सीजन स्टार्ट हो चुका है। तो कल मैं एक शादी अटेंड करने जा रहा हूं और इसीलिए मैं इन सारे stocks की जो एनालिसिस है वो मैं आप लोगों के साथ अभी ही शेयर कर दे रहा हूँ, क्योंकि कल ऐसा हो सकता है कि मॉर्निंग टाइम में मैं ट्रेन के अंदर रहूं तो नेटवर्क नहीं आने के कारण मैं आप लोगों के साथ लाइव एनालिसिस शेयर नहीं कर पाऊं। तो इसीलिए अगर आप लोगों को intraday ट्रेडिंग समझ में आता है, सपोर्ट और रेजिस्टेंस अच्छे से देख सकते हैं, तो ये सारी एनालिसिस का यूज आप लोग कल कर सकते हैं। तो कल के लिए ट्रेडर्स आप लोगों को रेडिंगटन को भी अपने रडार पर रखना है। हम लोग देख सकते हैं कि इसके अंदर भी हम लोग को एक शानदार पैटर्न बनते हुए नजर आ रहा है। ये बार बार इसी ट्रेंड लाइन के आसपास में आकर के सपोर्ट ले रहा है। तो ऐसे में एट के नीचे हम लोग को इसके अंदर एक अच्छा खासा फॉल दिख सकता है और हम लोग एक से डेढ़ परसेंट का मूव इसमें कैप्चर कर सकते हैं। साथ ही में 182 के ऊपर में भी हम लोग को ब्रेकआउट देखने के लिए मिल सकता है। तो आप लोग प्रॉपर यहाँ पर सपोर्ट और रेजिस्टेंस ड्रॉ कर लीजिएगा और उसके बाद ही सही लेवल्स पर आप लोग ट्रेड इनिशिएट कीजिएगा। अगर कल टावर रहता है ट्रेन के अंदर तो मैं आप लोगों को लाइव मार्केट में अपडेट कर दूंगा, लेकिन अगर नहीं रहता है बाई चांस तो आप लोग इसमें अपने नॉलेज के अनुसार Intraday ट्रेड ले सकते हैं। साथ ही में ट्रेडर्स आप लोग पीवीआर को भी अपने रडार पर रख सकते हैं। इसके अंदर भी हम लोग को एक अच्छा खासा राइजिंग वेज पैटर्न बनते हुए दिख रहा है। और इसी के साथ साथ आप लोग अपोलो टायर्स को भी अपने रडार पर जरूर रखिएगा। इसकी एनालिसिस मैंने आप लोगों के साथ दो दिन पहले शेयर की थी और अभी तक हम लोग देख सकते हैं कि ये खुद को इसी चैनल में एकोमुलेट कर रहा है। तो ऐसे में कल इसके अंदर भी हम लोग को एक अच्छा खासा मोमेंटम देखने के लिए मिल सकता है। तो आप लोग जरूर इसको भी अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रखिएगा। अगर बात करें तो 317 का जो लेवल्स है वो इसके लिए इंपॉर्टेंट लेवल्स का रोल प्ले कर सकता है। अगर इसके नीचे ये जाता है तो हम लोग को इजीली 313 के आसपास का टारगेट मिल सकता है। तो ट्रेडर्स अगर आप लोग मेरी वीडियोस बहुत ही ज़्यादा दिन से देख रहे हैं तो मुझे यकीन है कि आप लोग इन सारे एनालिसिस का भी बहुत ही अच्छा फ़ायदा ज़रूर उठाइएगा। और जैसा कि मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता दिया है कि वेडिंग सीजन अभी चल रहा है, तो एक दो वेडिंग्स मुझको भी अटेंड करना है। तो ऐसे में पॉसिबल हो सकता है कि किसी एक दिन आप लोगों को एनालिसिस नहीं देखने के लिए मिले, लेकिन कोई भी दिक्कत की बात नहीं है। अगले दिन के मार्केट खुलने से पहले ही आप लोगों को टेलीग्राम पर मैं अपनी सारी Intraday analysis शेयर कर दूंगा, तो इसीलिए आप लोग TELEGRAM CHANNEL को भी जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। और वीडियो को ख़त्म होने से पहले एक और स्टॉक जो मेरे रडार पर आया है उसको भी आप लोग देख लीजिए, वो है गोदरेज सीपी। तो ट्रेडर्स गोदरेज के सारे स्टॉक्स के अंदर हम लोग को एक अच्छा खासा पैटर्न आज बनते हुए नजर आ रहा है, तो कल इसके अंदर हम लोग को अच्छा खासा ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन भी देखने के लिए जरूर ही मिलेगा। तो इसका लेवल्स भी मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पर अपडेट कर दिया है, क्योंकि हम लोग देख सकते हैं कि पैटर्न एकदम कंप्लीट होने के कगार पर है और हम लोग को ब्रेकडाउन या फिर ब्रेकआउट देखने के लिए मिल सकता है मॉर्निंग सेशन में ही। तो लेवल्स आप लोग जरूर नोट कर लीजिएगा। और कल के लिए ट्रेडर्स आप सभी लोगों को ऑल द बेस्ट। तो ट्रेडर्स आज के लिए बस इतना ही। लास्ट में मैं आप सभी लोगों से बस इतना ही कहना चाहूँगा, जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही में वीडियो को लाइक और कमेंट भी आप लोग कर दिया कीजिए ताकि वीडियो और भी ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। इसी के साथ आज की इस वीडियो को हम लोग ख़त्म करते हैं। धन्यवाद।